अंतिम रसूल ने कहा है गोश्ट एक विमारी है दूद शिफा और हिलाज है दूद ओशदी और उप्चार है उनकी नसीहत के अंसार जो कुरबानी करते तसक्री करते और खाते हैं वो एक इसम से जहर खाते हैं बिमारियां खाते हैं रिहान अर्भी का शब्द है उसी का हिंदी शब्द है तुल्सी उसके सुबह शाम दिदार करो दर्शन करो ताकि जन्नत नसीब हो और जो जन्नत रोकने वाले दुश्मन है वो खत्म हो कि यह जो जन्नोरों की मीट है इसको रेड भीट कहते है तो उस रेड मीट से कैंसल पैदा होती है तो इंदरेश जी तोड़े अधुनिक थे यह लोग सब पुराने रूडी बादी है तो उनको चुड होती है उंतों इंदरेश ने जो कहा है वो उसके लिए उनको बदाई दे जानी चाहिए कि उन्होंने वहाँ जाकर डटकर बोला यह उनकी बात बिलकुल गलत है ऐसे ही है जैसे मैं कुछ जानता नहीं और मैं किसी चीज के बारे में टिपड़नी करने लगूं तो यह एक बेकार सी बात है तो उनको चाहिए कि सारा HRD मिनिस्ट्री से कह दे कि सारा प्रोटीन के जितने प्रोड़क्ट से सारे बंद कर दी जाए और सब जगा लोकी और ककड़ी और सलाद खिलाए जाए जो कुछ भी जीने के लिए हमें ग्रहन करना है उस सब में जीव है तो बताईए क्या नहीं खाए और क्या खाए और ये इंद्रेश कुमार समझते हैं कि जामिया मिलिया सही जगह है जहांकि वो RSS के प्रचारक बने है अध कचरे ग्यान वाले लोग जब सत्ता सिर्ष को निर्धारित करने लगते हैं तो अलग-अलग संस्थानों में जाकरके ऐसे बयान देते हैं जो ना सिर्फ बेतुका है बलकि समुदायों लोगों के बीच में खाए उत्पन करता है ये दिवार बनाने के एक्सपर्ट लोग हैं तो ये जामिया भी कहते हैं दिवार खड़ी करने के लिए अब उनकी ये सोच हो गई है कि सत्ता अगर है तो हम इन सब चीजों पर जब चाहें कुछ भी कह सकते हैं अपने शब्दों का प्रयोग और अपनी सोच को कानून के तहर्ण अपने तक ही सीमित रखें तो ज्यादा अच्छा होगा The real issue of course of the country is unemployment, rising prices and poverty, instead of addressing the real issues, they are trying to divert the attention, and people of this country understand it and they will give a beffittin reply at the right time.